हारती कभी नंदन व्यूवर्स आपके अपने चैनल स्टॉक स्पार्क ट्रेडर्स में आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे मॉर्पन लबॉर्टरिस लिमिटेड स्टॉक के बारे में जिसमें आज हमें 10% तक की तेजी देखने को मिली जो के इस स्टॉक के लिए बहुत बढ़िया बात है तो आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे स्टॉक में आई इतनी बड़ी तेजी के पीछे का रीजन क्या है और इंवेस्टर्स इसमें क्या करें फ्यूचर में क्या हो सकते हैं इसके टार्गेट्स तो वीडियो को एंट तक जरूर देखें और ऐसी और इंफोर्मेशनल वीडियो के लिए चैनल को सिस्क्राइब करना ना भूलें जैसे कि हमें ये स्टॉक 47.80 रूपीज के आसपास 9% की तेजी में ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है जो कि एक स्टॉक के लिए बहुत ही बड़ी बात है स्टॉक का 52 weeks low और high देखें तो स्टॉक में 36.35 रूपीज का low और 75 रूपीज का high बनाया है चलिए अब बात करते हैं इसके fundamentals की और जानते हैं इस तेजी के पीछे की वज़ा क्या है आने वाले समय में कितनी बड़ी तेजी हमें इस टॉक में देखने को मिल सकती है हम आपको बताना जाएंगे कि पिछले एक साल से हम प्राइम ग्रूप सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं जिसमें daily cash equity calls मिलती हैं जो कि हमारी research team द्वारा प्रोवाइड की जाती है हमारे पास 260 plus members already है जो इस service को हर month continue कर रहे हैं जिसकी fees सिरफ 600 रूपीज पर मन्थ है जो भी इसके लिए interested है वो description box में given whatsapp number या telegram link के द्वारा हमें contact कर सकते हैं इस company का market capital 262 for crores का है और stock 22 की PE पर है ये 2 रूपीज की face value वाला stock है जिसमें हमें बहुत सारी positive चीजें पिछले last quarter से होती देखने को मिल रही है जो इस stock की तेजी का कारण बन सकती है इस company की sales में हमें 32% की growth year on year basis पर देखने को मिल रही है जो कि एक company के लिए बहुत positive बात है और promoter holdings देखें तो पिछले कई सालों से 34.54 पर fix थी वो last quarter में promoters की तरफ से बढ़ा कर 38.38 कर दी गई है FII इसने भी stock में अपना stake बढ़ाया है जो कि 0.91% से बढ़कर 1.12% हो चुका है company के पास reserves देखें तो 402 करोड का reserve company के पास हो चुका है जो कि पिछले कई साल से compare करें तो बहुत बढ़िया है company ने borrowings अपनी घटा कर यानि company ने अपना debt जो है last year 137 करोड के मुकाबले घटा कर सिरफ 12 करोड कर लिया है और company almost debt free हो चुकी है net cash flow हम देखें तो 4 करोड से बढ़कर 28 करोड हो चुका है तो ये सब positive चीज़ें इस company में होती देखकर हम उमीद कर सकते हैं कि company बहुत ही बढ़िया perform कर रही है और company का future बहुत strong है जिसके चलते हमें stock price में भी action देखने को मिलेगा और stock में बहुत बढ़िया rally देखने को मिल सकती है investors अब इस stock को बेशने के बारे में बिलकुल न सोचें और long term के लिए hold करें बहुत जल्द एक नया 52 weeks high बनता हुआ इस stock में नजर आ सकता है और next quarter results में हमें काफी growth देखने को मिलेगी जिसका impact stock पर सीधा दिखेगा तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही मिलते हैं नई वीडियो में नए अपडेट्स के साथ